तामिल नाडू सीरीज का फर्स्ट एपिसोड आपने कन्या कुमारी का देखा सुबा पांच बजे हमने दिन की शुरुवात करी और शाम के आठ बजे तक हम कन्या कुमारी में गुमें यह हमारे देश की अकेली ऐसी जगा है जहां पर खड़े होकर आप तीन महा सागर को महसूस कर सकते हो तीनों सागर एक ही जगा से तो दिखाई नहीं देंगे लेकिन कन्या कुमारी अपने आप में बहुत स्पेशल है आज का सफर हमारा कन्या कुमारी से रामेश्वरम तक का है जर्नी प्लान करते समय हमेशा मेरी कोशिश रहती है कि हर दिन हम कुछ ना कुछ जरूर नया देखें रिसर्च के दोरान मुझे पता चला कि तामिल नाडू की जो फेमस फ्लावर मार्केट है वो पास ही है नमस्कार फ्रेंड्स वीजा टू एक्स्प्लोर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट हरीश बाली इस समय मैं कन्या कुमारी से आदे घंटे का सफर करके थोवलाई फ्लावर मार्केट विजिट करने आया हूँ दिन की शुरुबात हम यही से कर रहे हैं अब यह बस गाड़ी रोकी है तो मैं फ्लावर देखने के लिए फर्स शॉप में रुक गया हूँ अब यह देखें जे सेवंथी सेवंथी में डिफरेंट कलर ऐसे 8 या 10 कलर आते हैं यलो रोस पिंक रोस रेड रोस तामिन लडू पूरे स्टेट में यहीं से फ्लावर सप्लाई होते हैं और कैरला में भी दूर दूर तक फ्लावर इधर से ही जाते हैं जहां पर अभी मैं खड़ा हूँ ना इस जगह अप्रॉक्सिमेट बीस के गरीब तो शॉप्स बाहर में रोड पे हैं और कुछ शॉप्स अंदर की तरफ हैं अब हम अंदर की तरफ चलते हैं थैंक्स अब अंदर चलते हैं कि इतना होलसेल में काम हो रहे तो जज़ब कि आज तक वैसे मैंने कभी कोई ऐसा एफट भी नहीं किया कि मैं फ्लावर मार्केट विजिट करूं लेकिन यहां के जो मैं देख रहा हूँ न स्केल तो बहुत हीज है जबरदस्त कुछ देर से मैं कोशिश कर रहा था कि कोई हिंदी या इंग्लिश में से बात कर सके तो शीवम जी मैं फाइनली में मिल गए है तो बेशिक मेरे कुछ सवौलैं कितने साल पुराना मार्केट है वेंडर कितने जो यह बेशते और फिलावर कहां से आ रहे हैं और टोटलबर में व्राइटी कितनी है क्योंकि यहां पर मैं देखी जासे बताया मैंने आपको फर्स लुब बढ़ा बातार है यहां पचास सल पुराना मार्कट आए से मतलब कंसे कम 50 किलो मेटर दूर से कुछ फ्लवर आती है उसके बाद वसूर अब फिर बैंगलॉर उसके बाद से लम मदुराई यहां से भी बहुत सारी फ्लवर यहां आता है करती जहने के तंटे Euro avaiger देखने में क्या के कम सब तस कशहते तंते फोल दाता ये यह दो कम सब बॉह सारी मतलब पिर कम से कं पंचास पंचास आती टिर्टिर फिट्टि सुप्टिर शीच रिघर सभी है कि अर्ली मार्री सारी त्रीन ऑज़ दो अलग तक कुछ अरित अब बत ज़ादा तंध मार्फिट किराभ जो अब अब कम मैं जाजा वह और पहले बुस्का भागाने करें लिए। अब एगंटे में पहुंच जाओगे इसका मतलब हाइवे अच्छा है आज के इस दिन का टूर प्लान करते समय कितना टाइम तो मैंने यह सोचने में ही लगा दिया कि मैं कोश्चल रूट लेते हुए रामेश्वरम जाओं जिसका मतलब है तुरिनेल विल्ली को स्किप करना क कोश्चल रूट लेने से फाइदा यह है कि हम मानपार बीच विजिट कर सकते हैं सुना काफी खुबसूरत बीच है यहाँ पर लोग सर्फिंग करने के लिए भी आते हैं तिरुचिंदूर एक इंपॉर्टन प्लेस है यह भी कोश्चल रूट में ही आती है फिर मैंने डिस लगबग सवा 600 किलोमेटर दूर है नाष्टा हम यहाँ पर करने वाले हैं जानकी राम होटल से ना यहाँ पर नीचे वेज रेस्टोर और देर चलके नाष्टा करेंगे नाष्टे में मैंने अपने लिए यहाँ पर न दो चीज मंगवाई है पॉंगल साथ में इडली और वड़ा वैसे धनिया चटनी ना मैंने को लगता है जब मैं साउथ आता हूं ना तो धनिया चटनी काम खाने को मिलती है गोकरनट चटनी के साथ टोमेटो चटनी तो जग अ tiene Undo ौंगल से यहां दाल और चाओल दाल कम तहना दाल कम रहती है चाओल ज्यादा देता है और इसका फ्लेवर में जो चीजी चाहर चान्द लगाती है आम दोर पे कभी पोंगल खांग तो एक कड़ी पतता इसका तोड़ ही नहीं है इसका अलग स्वाद है साथ में अच्छा बना लाइट एंड हेल्धी ब्रेक्फ़स्ट कल मैंने नागर कॉल में जो सांबर टेस्ट की आदा और यह जो सांबर है दोनों में बहुत जादा फरक है तो मैं यह क्या कि मैं आपको यह बताना चाहरा हूं यह तो टिपिकल सांबर है जो आपको जगा-जगा देगव वरिशन के साथ नागर कॉल में अलगता है उसमें बहुत जादा थे है कि अ है दाल वड़ा क्रिस्पी है और ओवराल तेस्ट अच्छा है जो स्पाइस प्योर दाल का टेस्ट आ रहा है बाकि फ्राई करके इसको बनाते है लास्ट टाइम जब मैं साउथ इंडिया में आंध्रा प्रदेश आया था तो मैंने जगा-जगा कांधी पोड़ी या कारम पावडर इडली के साथ टेस्ट किया तो राफ हीजे हेले के कऱिए टीज़्डी इसे लिए कारम बोलते हैं इसका जो स्पाइश शाधी यह दनिया और ट्रम और गार्लिक से बनता है और इडली के साथ जादा यहां पर लोग पसंद करते हैं इडली के टेस्ट में ना चार चान लग गये है यह पोडर इस्तबाल करके चागे सही है बहुत बढ़ी हाँ मुझा आगया प्लिटर कफी universo? हूँ इंव शुगर शुगर स्टूगर शुगर स्केश ज्म ये शुगर बिस्टूगर ओफ लबली हासा कुछ लोग कॉफी बनाने के लिए चिकरी इस्तमाल करते हैं, 80-20 रेशो, 70-30 रेशो भी इस्तमाल करते हैं, 30% चिकरी, और कुछ लोग प्यूर कॉफी यूज़ करते हैं, वो अपना हर किसी का तरीका बनाने का, जब मैं कूर्ग करनाटका गया था, मां मैंने एक वीडियो ब जरूर देखना, थोड़ी कुरानी बात हो गई है, तो आपको वीडियो क्वालिटी हो सकता इतनी ज्यादा, अब टू डेट आज के जमाने ही ना लगे, लेकिन, इन्फोर्मेशन भरबूर है, पूरा कॉफी पे, डिटेल्ड वीडियो है वो, जहां पर मैं बैठा हूँ हो यह जी है, टैपियो का पापड, हम कैरला गए थे, तो कैरला में तो टैपियो का, आप गए तो मिस करी नहीं सकते, तो पापड यहां का फेमस है, यह इन्होंने मेरे को राइस पापड बताया, और यह बताया जी, उरत दाल से बना हुआ पापड, राइट? यहां पर पैकिंग के उपर आपलम लिखा हुआ है, तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि पापडम और आपलम एक ही चीज है, यह चार किसम की चकली है, जो ज़्यादा चलती है, खास बात ही है कि इसको कोकोनेट ओयल में बनाया गया, और चारो की चारो राइस से बनी है, तो यहां पर होते हुए इदर आजाता है, यहां पर होते हुए इदर आजाता है, 4 आइटम बिल, I'm paying, बिल बिनाता हुए, सांती स्वीट्स की शॉप है, वहां चलकर हलवा भी टेस्ट करेंगे, वाकिंग डिस्टन्स पर ही है, मुश्किल से 100-150 मीटर्स होगा इदर से, आओ जी, इसको क्या बोलते हैं? पाम ट्री में नीचे की तरफ निगल लगता है या ट्री के ऊपर लगता है? जमीन में तो अभी खाएंगे कैसे? जैसा? जैसे? अच्छा, ओके, ओके, अच्छा, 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 तोड़ड़़गे उसका छिलका निकालते हैं? अगली बार जब मैं तामिलनाडू, आंदरा परदेश, तेलंगाना या वेस्ट बेंगॉल में ट्रावल कर रहा हूंगा, तो पनक गलंगे को डिटेल में समझूगा, इस बार मैं ना समझ नहीं पाया, ये पाम ट्री की रूट में ग्रो कैसे होता है, वैसे एक बहुत अच्छा वीडियो भी है, विलेज कुकिंग चैनल करके, तो वहां उन्होंने समझाया है, लेकिन पूरी तरह से मेरे को समझ में नहीं आया, तो इसको ऐसे स्नैक ले लेते है किसी चीज के साथ खाते हैं, चट्नी और सम्तिंग, तो पकाते कैसे बॉल करके, ये जो प्रिला कलर के लिए तो अल्डी लाते हैं, ये फूरे के कौश क्या है, अच्या सुर्पूरा, 50 रूपीज, तो ये बढ़िया, तो इसके बाद ही है, जीज अभी मैं खड़ा हुना, यहां से 200 मेटर आगे चले जाएंगे, तो तिरुनेल विल्ली का रेलवे स्टेशन आ जाएगा, और मेरे ठीक सामने पेरियार बस्टैंड है, तिरुनेल विल्ली जंक्शन लिखे न, ये नेया बस्टैंड यहां पर तयार हो रहा है, नाम इसका पेरियार क्यों है, क्योंकि यहां पर हल्वा लेना ना, बिल्कुल भी असान काम नहीं है, पहले भीड देख लो कितनी है, पूरे को पूरे लगे है, दस मिनिट यहां से हल्वा लेने में, वो भी तब जब इशारा किया मैंने कि हल्वा दे दो, तो हाफ केजी हल्वा मेरे को मिला है, 140 रुबीज का, य कहीं पर भी आपको ऐसा हल्वा खाने को मिले गा है, जिसको बोलते हैं, वीट हल्वा कमिंग फ्रम तामिल लाडू, हाई चांस हा कि वो तिरुनेल विल्ली का होगा, ओ, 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 यह एकदम करम लेकरा है, गरम गरम देता है, यह गरम ही खाया जाता हल्वा, लो, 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 ल यह गागे तो हें, इससे हाल ऊएजादे में यह दुस है यह हुप्ट हूМ ऑः वैजाब क्या चीज़ है यह छैज़ा, क्या चीज़ है पंगर में कैसा लगा बहुत अच्छा अच्छा इसकी देखो खास बात यह है कि वीड से इसको तयार किया गया है यह इसका बेस इंग्रीडियन्ट है गी की लोडिंग फुल-on है और इसमें कैरमलाइज सुगर डालते है उपर से और सुप्ड हॉट राम दौर में न इतना ज्यादा मीठा आज कल भरेज करता हूं लेकिन यह तो अपने आपको रोग पाना बहुत मुश्किल है अच्छा यह जो इतने लोग यहां खड़े हैं यह हमेशा इतना करूड रहता है वैसे यहां पर आके न पिरुनेल विल्ली का फेमस हल्वा खाके हमारा दिन बन गया इसको ऐसा वीठ हल्वा ग्यों का हल्वा इसब नहीं बोलते हैं इसको पिरुनेल विल्ली का फेमस हल्वा बोलते हैं यह इसका नाम है गजब अति सुन्दर चलिए हल्वा फिनिश करके आगे चलेंगे हम नेलियप पर टेंपल पहुंच चुके हैं लेकर चार बज़े तक मंदर क्लोज रहता है हम लोग लेट हो गए तो फिर भी यहां पर इस वजय से आए कि बाहर से दर्शन कर लेंगे सासद आपके साथ यहां की हिश्ट्री भी शेयर कर लेंगे कितना प्राचीन मंदीर है और यहां की मेन माननेता क्या है है देकिए सामने जो आप मंदिर का गेट देख रहे है ना बेसेकली मेरे में एक गोपूरम बता रहां गोपूरम के सामने से अधर जाते हैं यहां की मेन एंट्र Meansन राने लाने के लिए hope वाल राज मरत आते गए आना यहां के यह और छार썬्स्री जा दूद करता था। गूह दूद लेकर ना जब ही इस एरिया से निकल रहा होता था यहां पर बैंबु फॉरस्ट होता तो मैंभी वभी ए नग्षेब्टव शुर्ड रहे तो राजा ने चाहस से खूंघ तो जुद राजा को पता लगी तो राजा शिव से हमें प्रातना करनी पड़ेगी कि हमें माफ कर दो और राजा ने वहां पर भगवान शिव से प्रातना करी और कहा कि यहां पर मैं आपका मंदिर बनवाओंगा तो 7th century से टेंपल यहां पर है इस शेहर का नाम त्रुनेल वल्ली कैसे पड़ा उसके बारे में आपको उन्होंने उस किसान के पैडी फील्ड को बारिश से बचाया तो उसके फार्म के बाहर होगी बारिश और फार्म के अंदर धूप आ गई तो यह एक चीज है जिसकी वज़े से इस शेहर का नाम पड़ा तिरुनेल वल्ली अब इसका लिटरल ट्रांसलेशन है शिरी तिरु बोले तो शिरी नेल बोले तो ग्रेन पैडी वेली बोले तो फैंसिंग क्योंकि भगवान नेलेपर ने पैडी को बारिश से बचाया साथ-साथ उसके फार्म के बाहर फैंसिंग भी कर दी तो शेहर का नाम तिरुनेल वल्ली इस वज़े से पड़ा अब यह क्लारिटी नही कि मैं टेंपल अंदर जाके विजिट करता लेकिन आज हमको नाइट से रामेश्वरम में करना है अगर यहां भी हम चार बज देक रुकेंगे क्योंकि अभी सवा दो बज़े हैं तो ज्यादा लेट हो जाएंगे हमको तुथकूडी भी जाना है और उसके बाद रामेश्व कि कहां खड़ी है आई थिंक वहां पर सामने है तुथकूडी पहुंच गए हम सबसे पहले ना खाना खाने के लिए हम आये हैं अंडवर नाइट क्लब कि मैं एक सब्सक्राइब कराथा त कहां जा सकते हैं यहाँ पर हमको ना पोरिचा परांथा क法ला खाना है अब लॉंच वाल क्योंकि निकल चुका है तो और रेस्टाइम में लुक्त नकीप रहें यहाँ पर हमको यह पुरिचा परांथा मिल जाएगा वैसे जहां पर मैं ख पोरिचा परोटा हम पजाबी में वह तो कर cotton कि ना sound आर तो इसमें नमक डालते हैं वैसे और फोड़ा सा दूद भी आड़ करते हैं, कुछ लोग शुगर भी आड़ करते हैं, बाकि हर किसी का बनाने का अपना टेकनीक है पॉरीचा पॉरटा? पॉरीचा पॉरटा खाएगा खाएगा? बैठते हैं, साथ में क्या है? शिके नहीं मटन है वेजिटेरियन और रोटा इप लाटा खाएगा अच्छा तो मटन गरेवी दिए दो अच्छा मुझे इन्होंने दिया ऐसा चूरा बनाकर और आपको ऐसे बोला था आपने और जैसे इसका कॉंबिनेशन यहां पर मटन के साथ है, चिकन के साथ है, वेजिटेरियन कॉंबिनेशन भी होता है यह उत्व इसके असथ यही सब्सक्राइब नॉन वजी है स्वा कॉंबिनेशन ग्रिवी तरने पड़ेगे अब है यहां गर्म यहां गर्म है इन्हों इतना सारा ही मटन गरीवी तयार और चिकन गरीवी तेयार गया हुए है इस अब निकल जाएगा इनका ग्यारा अगरे खाड़ी हो जाएगा अच्छा की परोटा के साथ मिक्स करो साथ में मस्त ग्रेवी बहुत बड़ी असुआ गया एक बात तो मुझे समझ में आगी यह परोटा इंज्वाई करना है ना तो ग्रेवी के साथ ही मजा आएगा जितना परोटा उससे ज्यादा ग्रेवी सो कर लेता है ना परोटा ग्रेवी को वो रिचा परोटा केवल इसी शहर में चलता है या बग्की जगा भी तामिल अडू में होता है यह जादा है ना तो बहुत रेश्टरांट होगी जो बनाते होंगे हम लोग लेट होगे ना इसकी वज़े से हमें नहीं मिले अगर टाइम पर आ जाते तो और आप्शन भी हो जाती अभी ऐसा है कि यह बना तो बड़े वॉल्यूम में रहे हैं लेकिन होता ना नए जमाने के हिसाब से आपकी वहाँ पे थोड़ा सा कमजोर है बड़ टेस्ट में कोई कमी नहीं है टेस्ट हो मस्त है पांच बज के पंदरा मिनिट हो गया है और छे बजे का तो संसेट है अब दस मिनिट में हम अपना लंज फिनिश करेंगे और सी बीच विजिट करेंगे यह ठीक रेगा मुथू नगर बीच हम आ गए है सही है बीच की बार बहुत बढ़िया सी पारकिंग बनी हुई है यहां पर आने से पहले न मैं रिव्यूस पढ़ रहा था यह बीच के बारे में तो काफी लोगों ने लिखा था कि उतना ज्यादा नीट एंड नहीं है मैंटेन करने की जरूरत है लेकिन अब यहां पर आके जो मैं देख रहा हूं मुझे कोई कमी नहीं दिख रही इस बहुत खूब इस हवा को मैसूस कर रहे और इंज्वाई कर रहे हवा तेज है यह देखो पेड़े कैसे जूम रहा है ऐसास हो रहा है ना कन्यकुमारी जितने तेज नहीं है कन्यकुमारी में तो हवा बहुत ज़्यादा तेज चलती है मैंने एक चीज़ देखी है समुदुर का वही की नारा होता है जहां पर हम दुपैर के 12 बजे आते हैं सुपा के 6 बज आते हैं और शाम के 5 बज आता है तीनों टाइम के महोल में पहुत फरक आ जाता है इस समय यहां पर खड़े हो कि मिरेको उतना ज्यादा मजा आ रहा है क कि मैं आपको शब्दों में नहीं बता सकता अब यहीं जगा अगर मैं दुपैर के समय आ जाओंगा तो मज़ा कम हो जाता है और सीबी साइट तो जनरली शाम के समय ज्यादा मज़ा आता है हवा में ठंड़क भी होती है और बहुत जगा धलता हुआ सूरज भी दिख जाता है लोकेशन बहुत मस्त है लिमिटेड क्राउड है वैसे तूरिस यहां पर ज्यादा नहीं आते हैसा मेरे को मालूम चला है मैंने काफी लोगों से पिछले एक दिन में बात करी है कि आपका क्या प्लान है मुझे लोग मिले जो रामेश्वरम जा रहे हैं बट यहां आने का प बहुत आनन्दार है जहां पर हम सीबी साइड गए थे ना वहां से हमने लगबग दो किलूमीटर का सफर किया है सॉल्ट पैन देखने के लिए पहुंच गए हैं पहले बता देता हूं मैं कि हम जहां खड़े हैं यहां सीन क्या है समुदर मेरे लेफ्ट एंड साइड पर है यहां से अगर हम एरियल डिस्टेंस वाइस बात करेंगे तो मुश्किल से समुदर का पानी नीचे से माथ इस रोड के नीचे से ऑटोमेटिकली ग्रैविटी के थू यहां तकाता है अब जब इनको पानी की जरूवत नहीं होती तो पानी करास्ता बंद कर देते हैं तो समुदर का पानी यहां पर आगे कठ्था हो गया दूप से पानी एवापरेट होता नीचे नमक बच जाता है जो यहां पर हम देख रहे हैं और इसको सॉल्ट पैन बोलते हैं यह दिख रहा है आपको तरपाल से नमक को कवर किया हुआ है नीचे इसके पूरा नमक है अब यहां पर जो बेसिक प्रोसेसिंग काम तो कर देते हैं बाकी फैक्टरी में फिर न आयोडीन वाला काम भी करते हैं सॉल्ट में आयोडीन जरूरी होती है सही है बहुत खूप आगे चलते हैं यहां पर खड़े होगे नमक हमें तो अच्छे से दिख जाएगा इनों ने पूरी तरह से तरपाल से कवर नहीं किया वैसे जिन लोगों ने आज से पहले कभी सॉल अगर हम यहां पर में मन्त में जून में जुलाई में आते हैं जब बारिश नहीं होती वैसे आम तो पर मॉनसून इनहीं महीनों में होता है लेकिन यहां पर बारिश नहीं होती उसमें धूप होती है तो पानी वैप बीच में बच जाता है वह फिर बचा हो नमक यहां पर अब शुचा करते रहते हैं, मैंने अभी कुछ दिर पहले आपको बताया, यहां बारिश कव होती है, दिसंबर और जैनवरी में, चनई से लेके मैं इस एरिया थक कि बात करूँ जहां पर अभी मैं खड़ा हूँ, कन्या कुमारी में भी दिसंबर जैनवरी में होती है अगरिकल्चर सेक्टर स्ट्रॉंग होता है, बारिश के लिए परे करते हैं, किसान की बारिश हो, लेकिन यहां पर बारिश होने से उनका फानेशल लॉस हो जाता है, और पूरा मेनत पानी में चली जाती है, बारिश होगा तो नमक फिर से भिखर जाएगा, सही है, बहुत अगरिश्वरम की तरफ आगे बढ़ेंगे, लगबग एक किलो मेटर और आगे आके ना हम बीच रोड की तरफ आगे है, अब समुद्र आपके लेफ्ट में रोड सीधी चल रही है, ट्राफिक कोई जादा नहीं है, हल्का फूल का ट्राफिक है, यहां पर खड़े हो के ना तेज हवा मैसूस हो रही है, जैसे कुछ समय पहले हम सी बीच विजिट करने कहते हैं, हवा तेज चल रही है, वो सेम ऐसास यहां पर और हवा में ठंडक है, सामने ना समुद्र आच्छे सनी दिखाई देगा, फिर भी थोड़ा बहुत आप विजूल देखो, वो सेंट्रल इस तरफ को स्टेट का पवरलट है, तो यह तीनों ठर्मल पवर्ट बार्ट है, कैंट पर आता ज्यादा तर Odisha से, हो सकता किसी और स्टेट से भी आता हो, लेकिन Odisha से कोईला ज्यादा आता है और शिप के थ्रू आता है, वैसे हम तुटी कोरिन, पुराने जमाने, बतलब हमारे समय में, जब हम बुक्स में बढ़ा करते हैं, तो वाट स्ट्राइक्स इस, इस पोर्ट सिट यह पहली चीज माइंड में आती है, पोर्ट सिटी है, तो शिप से कोईला यहाँ पर आता है, और दिन भर यह कारवाई चलती रहती है, और पोर्ट से ही, कन्वेयर बेल्ट के थ्रू कोईला, प्लान टक महुंझ जाता है, बाकि यह जगा मस्त है, यहाँ पर आप शाम के सम अमीता जी के साथ हुई है, आपने बताया, आप जारकंड के रहने वाले हो, अच्छा, जैसे मैं आप से अभी पांच मिनिट से बात कर रहा हूं, तो हम अगर यहाँ पे एक दो गंटा पहले आ जाते हैं, तो और कहां जा सकते थे, सर आप अपर बीच जा सकते थे और बग बसेलिका है, आवर लेडी आप स्नो, तो वहाँ पे वो 15th सेंचरी का बसेलिका है, और इंडिया के 29 बसेलिका में से 1 है वो, और वहाँ पे 5th August को फेस्ट होता है, उसका, और काफी बड़ा होता है, और उस दिन सारे सिटी में चुटी होती है, ओफिसेज, स्कूल, यह सभी चुटी होते है, तो वंडे का फेस्टिबल होता है, वंडे का फेस्टिबल होता है, सर, पर प्री सेलिब्रेशन 10 तक होती है, चलो सही, आप से मुलाकात भी हो गई, और साथ-साथ हम लोग फिल्टर कफी भी बीली, अब हम नहीं से निकल रहे हैं, रामेश्वरम जाने के लिए, अप्रोक्सिमेटली चार घंटे लगेंगे, रामेश्वरम पहुंचने में, डिस्टन्स वाइज अप्रोक्सिमेटली 180 किलो मीटर, हाइवे वैसा नहीं है, जैसा अभी हम जिस हाइवे से आया है, सिंगल रोड है ऐसा आपने बताया, लेकिन चार घंटे में आसानी से पहुंच जाएंगे, राइट, अब क्या करते हैं, यह एपिसोड हमारा यही पर फिनिश कर देते हैं, आठ बज गया है, तो रामेश्वरम जाकर हम पहुंचेंगे कितने बज़े, बारा बज़े, और कल सुबह आपसे मुलागात होगी नए अपिसोड नई जरनी, अभी झाल